आ गये हैं मोबाइल स्क्रीन पर आपको सबसे पहले क्या करना है आपको जाना है गूगल क्रोम में गूगल क्रोम में जाने के बाद में आपको टाइप करना है ओनलाइन SBI जाए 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 ओनलाइन SBI क्लिक करने के बाद ओनलाइन SBI ओपन होने के बाद में आपके सामने ये स्क्रीन खुलेगी आपको इसमें जाना देगे उपर है परस्टनल बैंकिंग नीजे है योनो SBI Business Corporate Banking आपको Corporate Banking में जाना है लॉग इन पर क्लिक करना है और जो आपका एक्जिस्टिंग यूजर आईडी पासवर्ड है उसी से आप यहाँ पर लॉग इन करेंगे मैं अपना यूजर आईडी पासवर्ड यहाँ पर डालूँगा यूजर आईडी पासवर्ड डालने के बा पासवर्ड चेंज होना होता है। जिसे हम नहीं करते हैं। एप यूज़ करते रहते हैं। और आपको ये चीज शोर। नहीं करता है। नब्वे दिन्हें के बाद eप कंचिन बंद कर देगा। क्योंकि आपका पासवर्ड चेंज होना होता है। तो उस टाइम आपको क्या करना होता है जो मैं प्रोसेस आपको बिल्कुल अभी बता रहा हूँ है इस फ्रोसेस को एक बार दोराना होता है यहां पर आकर आप अपना पासवर्ट चेंज कर सकते हैं और पासवर्ट चेंज करने के बाद अपना योनो एप जिस तरीके साथ आपके सामने ये screen खुलेगी, इसमें आपसे मांगा गया है profile password, profile password क्या होता है, जब आपको ID password दिया जाता है starting में, तो एक profile password भी दिया जाता है, वही profile password आपको यहाँ पर डालना है, डालने के बाद आप इस पर click करेंगे, click करने के just बाद आपके सामने एक नई screen खुलेगी, जिसमें आपको अपना login password चेंज करने के लिए बोलेगा, इसमें क्या करना होगा, देखिए आपके सामने ये screen खुल गई है, ये screen है, इसमें आपको क्या करना है, फर्स लाइन में आपको अपना पुराना login password डालना है, जो आपका था, दूसरी लाइन में आपको नया password डाल ताल दिया है और अब मैं सम्मिट बटन पर क्लिक करूँगा सम्मिट पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक स्क्रीन शोग होगी उस पर मैसेज आएगा कि यौर पासवर्ड हैस बिन सक्सेसफुली चेंज़ देखे यह स्क्रीन आएगी आपके सामने इट मेंस आपका प लेंकिंग फैसिलिटी का अनंद ले सकते हैं तो ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हम एक और ऐसे ही वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू वेरी मच